दिवाली के अगली दिन कार्थिक शुकल परतिपदा को अन्यकूट उत्सव यानी गूँवर्धन परव मनाया जाता है। भगवान श्री कृष्ण के साथ गोमाता और गोवर्धन परवत की पूजा की जाती है पर्ष इंद्र को परसंद करने के लिए इंद्र का पूजन करते थी इसमें 56 भूग लगा ने उनका पूजन के ग्यश्रिक ने का कृणकी गया éléments वालते जो से गया है तब गर। तो ब्रजवासु ने का कि आप इंद्र रुष्ट हो जाएंगे नारा जाए उन्हें को नहीं होती हैं तो साख्षाथ हैं ठीक है जब आपको उस्व रूप में डाल दिया इधर बालवस्था में थे उदर गोवर्दन बेढ़ करके वह परसाथ जो भोग लगा है वो खा रहे हैं तो बर्ज गोपाल वासी जो तेमारे बर्ज वासी थे जो बालक थे उन्होंने का भई कहते यह तो गोवर्दन महाराज सभी परसाथ खा लें तो अमारे क्या बचेगा जपन भोग है इसको भोग अब इंडर महाराज जी देख रहे हैं कि इतर न देखा कि नहीं कर दिया तो ना किया अब इन पर निलना चाहिए तो दन के आदेश दे दिया वायू को जल को आप जाओ और ऐसी भयंकर वर्षा करो आप आप पर कि बर्जवासी सब डूप जाए ऐसी बर्षा होने लगी अब सब मुने का ले कि आपने कहा था कि गौर्दन का पोज़े करो इंदर नाराज हो गए और यह बर्षा हो गई अब तो मगन होने लगा पूरा बिर्जव उन्हां चिंता मत करो उन्हें सब सहयोग दो अरी गोवर्दन परजी महाराज में रक्षा करेंगे तो भगवान किसने सब गवाल बालों को बोला सब ले करके और अपनी करिश्टिका की उंगली पर गोवर्दन परजी को उठा दिया एक स लोकल एटीन की इस दिन से जब पर इंद्र महाराज एक अपता बाज को तो गोलों नहीं बचा होगा तो आये देखा उन्होंने क्या यह तो सब सुरक्षित हैं तब उन्होंने इंद्र ने का को मरसे बबरी तूटी होग गलती होगे यह तो भगवान साक्षात नारायन है क लोकल एटीन के लिए दहरादून से हिना आजमी की रिपोर्ट